नमस्कार दोस्तों आपको हमारा ओनलाइन स्कील पल्ड यूटूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है मैं फिर इस बार आपको भारत ATM एप के बारे में बताने बाला हूँ दी शुरु करते हैं तो आज से भारत ATM का अपडेट आ चुका है तो मैं बता दूँ भारत ATM का क्या अपडेट है जैसे कि भारत ATM आप को आपण कर लीजेगा जहां देखे क्या बता देते है। अगर आपका पैसा फशा हुआ है आज से पहले के transaction जितना भी आज से पहले के सारी transaction किये हुए आप जいやसे की मैंने ус देentecar करके आपको दिखाता हूँ ये देखिये जैसे ही मैंणे settlement बट्क क्लिक किया ये क्या बता रहा है ये हमारे पैसे को haull कर लिया है अब ये पैसाा आपको 45 दिन के बाद ही आपके एकाउंट में आएगा इसके लिए भारत ATM ने एक अपडेट भी लागू किया है देखिए यहां नीचे में आपको नीचे स्कोल करना यू अपडेट पर देखिए नीचे जाना वहाँ पर आपको दिख जागा देखिए नय ट्रांजेक्शन के लिए सेटलम होल्ड पड़ है अभी जो आपका पैसा आज से पहले का ट्रांजेक्शन जितना किये वह पैसा आप 45 दिन के बाद ही निकाल पाईएगा और जो पैसा आपका होल्ड है वह भारत ATM से उसका जैसे मेरा 10,000 रुपीर है तो 10,000 का आपको 1% 1 मंत पर आपको कैस्वेक भी मिलेग समझ गए आपका पैसा कब सेटलमेंट होगा अब मैं बात करूंगा भारत ATM में क्या-क्या अपडेट है देखिए भारत ATM में कुछ नए अपडेट आया जैसे कि अब आप भारत ATM से कैस वीड्रो अधार ATM सब लाइव है आप कैस वीड्रो भी कर सकते है और कैस डीपोजिट सकते अब आपको कोई प्रोब्लम नहीं अब आप इसमें क्या है सेटल्मेंट चार्ज भी नहीं लगती जी हां दोस्तु जैसा कि मैं आपको बतारा हूँ भारात ATM से आप दिन में चार बार भार च्टेल्मेंट कर सकते हैं आपको पहले क्या होता था अगर आप यड़िन्हीस वराइस अगॉट की फौकन आन इए मैंने अच्छा खासा ट्रांजक्शन किया यह दे pazू the pra वुल जैसे लगवग आपको सीज़क्शन प्र Мस Memленious, 12 तरानजीक्शन, on Red Ved que सोला सिक्स्टिन ट्रांजक्सन आज मैंने ट्राइख को प्रॉब्लम नहीं होगी आपको सेटलमेंट करने में प्रॉब्लम नहीं होगी आप 12 ATM से आप cash withdraw कर सकते हैं देखे मैं settlement आपको दिखा देता हूँ settlement आप देख ली देखिए हमारा आज 2-3 वार करके मैंने settlement किया settlement हो गया अब आप one times में 10,000 से 2,000,000 तक कर सकते हैं अब आपको इसमें 2,000,000 तक withdraw कर सकते हैं settlement में क्योंकि पहले आप क्या करते थे 10,000 से ज्यादा settlement नहीं कर सकते थे और आप 10,000 से 2,000,000 तक settlement कर सकते हैं बिना कोई चार्ज दिए यह अभी सबसे अच्छा नियम लागू किया है यह नियम बहुत अच्छा ही आप cash withdraw इसमें कर सकते हैं तो अब मैं आपको बता देता हूँ लेकिन इसमें एक बात है माई यर्निंग को आप अभी विड्डो नहीं कर सकते हैं माई यर्निंग देखें में अभी जो भी आप यर्निंग कीजिएगा इससे अभी आप इसको बेंक अकांट में नहीं ले सकते हैं आपको 45 दिन के बाद ही लेना पड़ेगा आसा है कि आप भारत ATM के बारे में समझ गए होगे अगर वीडियो में अगर कोई भी प्रॉबलम आती है तो आप हमें कॉमेंट करके जरूर दे मैं आपका डिप्लाइ जरूर दूगा अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले